जय हिंद। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। आज के इस वीडियो में आप लोगों को यहाँ पर बताने वाले हैं कि board exam में copy kaise likhen। देखिए, आपको पढ़ाई के साथ साथ ये भी मालूम होना ज़रूरी है कि आपको board exam में copy kaise लिखना है। जो आपको अच्छी तरीके से कॉपी लिखना नहीं आता है तब आप लोग अच्छे मार्क नहीं ला सकते। हमारे पास देख लीजिए यहाँ पर कॉपी है, इसको बताऊंगा लाइव प्रूफ कि आपको कैसे लिखना है, कैसा पेपर आता है, कि किस तरह से रिप्रेजेंट करना है कि जिससे आपको अच्छे से अच्छे मार्क मिले। तो ध्यान से वीडियो को देखना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना, अच्छे से वॉच करना, सारी चीज़ें बताऊंगा। ओ एम आर शीट पर कैसे भरना है, उसके बाद में कॉपी में कैसे लिखना है। इस वीडियो को आप लोग जो कंप्लीट देख लेते हैं तो आपके यहाँ पर कम से कम 20 से 15 नंबर आपके हर विषय में पक्के हो जाएंगे। तो ध्यान से वीडियो को देखना, आप लोग फेल नहीं होगे जो आप लोगों को अच्छी तरीके से कॉपी लिखने को आ गया। तो इसी प्रकार से आपके board exam में कॉपी मिलेगी, सेम इसी प्रकार से यही डेमो होगा। यहाँ पर हाई स्कूल लिखा होगा या फिर हाई स्कूल परीक्षा, या फिर यहाँ पर लिखा होगा इंटरमीडिएट परीक्षा। सेम बात आपको पांच यहाँ पर ये जो होते हैं परीक्षार्थी सभी प्रविष्टियाँ शुद्ध एवं स्पष्ट रूप से स्वयं भरें, यही आपको पाँच ये छः भरनी होती हैं ये प्रविष्टियाँ, बाकी सभी में सेम होता है। तो यही बताऊंगा, उसके बाद में ओ एम आर शीट पर बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए board exam में आपको केवल काले और नीले ही पेन ले जाना, अदर और कोई पेन नहीं ले जाना। इसी प्रकार से आपके board exam में पेपर आएगा, सेम जो 2023 का है सेम इसी पैटर्न पर आएगा और इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन भी फंसेंगे। तो इस प्रकार से सबसे पहले पेपर मिलेगा तो आपको क्या करना है, ध्यानपूर्वक 15 मिनट पहले पेपर मिलता है तो आपको ध्यानपूर्वक अच्छी तरीके से इसको पढ़ना है। उसके बाद में बताऊंगा कॉपी में कैसे लिखना है। तो यहाँ पे लिखा है समय 3 घंटा 15 मिनट है, 70 नंबर का पूर्णांक है और ये निर्देश सभी में आपको अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। इससे क्या होगा, आपको पता चल जाएगा कि कौन सा प्रश्न करना है और कौन से प्रश्न नहीं करने हैं। तो इसमें लिखा प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित होता है। मैंने आप लोगों को बताया पहले ही 15 मिनट मिल जाता है पेपर। उसके बाद में सेकंड है प्रश्न पत्र दो खंड, खंड आ एवं खंड बा में विभाजित है। जो पेपर है हिंदी का ये खंड आ एवं बा में विभाजित है। उसके बाद में प्रश्न पत्र के खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न है जिनके सही विकल्प का चयन करके ओ एम आर शीट पर आपको भरना होगा। नीले अथवा काले बॉल पॉइंट पेन का ही आपको उपयोग करना है और गोले को पूर्ण रूप से काला करना है। उसके बाद में खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न है तो प्रत्येक प्रश्न के लिए एक एक आप, आपको अंक मिलेंगे जो 20 नंबर के होंगे। उसके बाद में प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उसके जो निर्धारित अंक ये सम्मुख हैं। तो इसी प्रकार से पेपर आएगा। यहाँ पर ये क्वेश्चन होंगे, इन्हीं को आपको पढ़ करके ओ एम आर शीट में भरना है। तो सबसे पहले ओ एम आर शीट में देखते हैं, उसके बाद में इसमें कॉपी में बताऊंगा कैसे लिखना है। तो देखिए कुछ इसी प्रकार से आपके board exam में ओ एम आर शीट मिलेगी, सेम इसी प्रकार से होगा। यहाँ पर लिखा होगा ओ एम आर शीट उत्तर पत्रक और यहाँ पर 2024 बाकी होगा। और यहाँ पर सबसे पहले जिला कोड और नाम पूछा जाता है, ये आपको भरना नहीं होता, ये सारी चीज़ें भरी होती हैं। केंद्र का कोड भी आपको भरना नहीं पड़ेगा, केवल आपको अनुक्रमांक डालना है। जैसे सपोज करिए आपका अनुक्रमांक है रोल नंबर जिसको हम बोलते हैं, और आपको एग्ज़ाम से पहले रोल नंबर अच्छी तरीके से याद कर लेना है, डेट ऑफ बर्थ और कौन सा विषय है ये भी आपको एग्ज़ाम से पहले उस किस दिन पेपर देने जा रहे हैं ये भी आपको मालूम होना ज़रूरी है, और डेट और कौन सा दिन है ये सारी चीज़ें आपको आना ज़रूरी है। ओ एम आर सीट भरोगे या फिर कॉपी भरोगे, सारी चीज़ें उसमें भरी जाती हैं। तो अनुक्रमांक यहाँ पर जैसे वन, उसके बाद में टू थ्री, उसके बाद में वन और यहाँ पर zero nine two two zero seven, कुछ भी हो सकता है। फिर विषय का कोड और नाम, ये कहाँ होता है, जो विषय का कोड क्या होता है, ये जो विषय ये कोड है इसका नौ सौ एक, ये क्या है, या कोड है, तो यहाँ पर नौ सौ एक ऐसे लिख देना है। और हिंदी कौन सा विषय है, जो भी हो, हिंदी हो, अंग्रेजी हो या कोई भी साइंस हो, आपको ऐसे यहाँ पर भर देना है। तो हिंदी ये है तो यहाँ पर ये हिंदी लिख गया लिख गया। उसके बाद में प्रश्न पत्र संख्या, तो ये जो प्रश्न पत्र संख्या आठ सौ एक और डी ई, ये आपको यहाँ पर भरना है आठ सौ एक, और यहाँ पर ब्रैकेट में जैसे लिखा था वैसे आपको यहाँ पर डी ई कर देना है। तो इतना समझ में आया। उसके बाद में यहाँ पर लिखा होता है प्रश्नोत्तर के चारों विकल्पों में से जो सही हो उसको गोले को निर्देशानुसार आपको अच्छी तरीके से भरना है। और यहाँ पर लिखा है प्रश्न पत्र मार्का सीरीज, ये आपको यहाँ पर ये क्या भरा जाता है, ये जो यहाँ पर दो अंक हैं इंग्लिश के आठ सौ एक और जो डी ई है ये आपको यहाँ पर भरना होगा। तो पहला अक्षर कौन सा है, डी है, और दूसरा अक्षर कौन सा है, ई है। तो डी कौन सा है उसको गोला करना है पूरे अच्छी तरीके से, एक का में आपको एक लाइन में एक का ही गोला करना है। उसके बाद में ई है तो इसमें ई ये वाला है तो इसको ई वाले को इस प्रकार से इसको गोला करना है, पूर्ण रूप से आपको काला करना है। काले या नीले पेन कोई भी यूज कर सकते हैं, काले या नीले पेन का यूज कर सकते हैं, इसमें कहीं नहीं लिखा होता है, केवल काले पेन का यूज़ करें। नीला भी पेन यूज कर सकते हैं, काला भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें ये आता है चार विकल्प होंगे ओ एम आर सीट में, एक दो तीन और चार, इसको आपको भरना है। तो कैसे भरना है, सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया, पेपर पढ़ लिया, अब प्रश्न को अच्छी तरीके से पहले पढ़ना है। देखिए जो ओ एम आर सीट होती है बार बार नहीं मिलती, तो आपको ध्यान रखना कहीं पर इसमें काट पीट, कहीं पर गलत उत्तर कुछ भी नहीं लिखना है, ना ही आपको व्हाइटनर का प्रयोग करना है, ये आपको ध्यान रखना। उसमें कलर वाली होगी ओ एम आर सीट, तो आपको ये बार बार नहीं मिलेगी, एक बार मिलती है, तो ध्यानपूर्वक अच्छी तरीके से पहले प्रश्न पढ़ना है, उसके बाद में आंसर देना। तो पहला प्रश्न है यहाँ पर पंडित प्रताप नारायण मिश्र किस मतलब यहाँ पर लेखक हैं, किस युग के हैं, द्विवेदी युग के हैं कि भारतेंदु युग के हैं, शुक्ल युग के हैं कि यहाँ पर शुक्लोत्तर युग के। तो जैसे सपोज करिए भारतेंदु युग के ये प्रताप नारायण मिश्र लेखक हैं, तो बी वाला इसका राइट आंसर है। तो आपको क्या करना है, इसको पूर्ण रूप से काला कर देना है, ये वाले को आपको पूर्ण रूप से काला कर देना अच्छी तरीके से, और ना ही आपको ये जो गोला बना है इससे बाहर नहीं निकलना चाहिए और ना ही इसके अंदर छोड़ना चाहिए, अच्छी तरीके से गोला करना क्योंकि ये प्रिंटिंग होते हैं। और एक में आपको एक का ही गोला करना, डबल करोगे तो उसमें नंबर नहीं मिलेगा, ये आपको ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी होते हैं। एक में आपको एक प्रश्न में एक का ही गोला करना, डबल करोगे तो नंबर नहीं मिलेंगे, ये ध्यान रखना है। और जैसे सेकंड है यहाँ पर गुनाहों का देवता रचना विधा है, जो भी हो, ए हो ए, बी हो तो बी, सी हो तो सी। हंस पत्रिका किसकी है? तो यहाँ पर जैसे मुंशी प्रेमचंद्र की है तो ए वाला तीसरे का राइट आंसर है, तो इसको पूर्ण रूप से आपको क्या कर देना, काला कर देना है। अच्छी तरीके से पूर्ण रूप से आपको काला करना है, ये ध्यान रखना है, ना ही बाहर निकलना चाहिए ना ही अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। और एक में एक का एक गोला करना है, डबल नहीं करना है। तो बीसों क्वेश्चन आपको ऐसे ही हल कर लेने हैं। इसमें बीसों क्वेश्चन के यहाँ पर आपको पहले प्रश्न को अच्छी तरीके से पढ़ना है, उसके बाद में ही आंसर देना है। जैसे कलम का सिपाही विधा है तो ये क्या है? तो यह एक आत्मकथा है। लहरों के राजहंस के लेखक कौन है? धर्मवीर भारती हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या है, ए, किस प्रकार के हैं? तो ये क्या है, यहाँ पर उपन्यासकार हैं। तो इसी प्रकार से आपको इसको पूर्ण रूप से बीसों क्वेश्चन आपको इसमें ओ एम आर शीट में भरना। मैं आप लोगों को जो बताऊँगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो ऐसे ही ओ एम आर शीट भरना है। उसके बाद में यहाँ पर पूछा जाता है परीक्षार्थी के हस्ताक्षर, तो जैसे जिस प्रकार से आपने रजिस्ट्रेशन जब किया होगा तब आपको उसी प्रकार से यहाँ पर सिग्नेचर करना है, ये आपको ध्यान रखना है। इंग्लिश में किया हो तो इंग्लिश में करना है, हिंदी में किया हो तो हिंदी में करना है, और आपको कहीं पर कुछ भी नहीं करना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ऐसे ही ओ एम आर शीट भरी जाती है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये तो समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं कि इसको कैसे भरना है। ये जो होती छः, आप सबसे पहले पूछा जाता है परीक्षार्थी का अनुक्रमांक, उसके बाद में परीक्षार्थी का अनुक्रमांक अंकों में और शब्दों में। तो इसको कैसे भरना है, देखिए हमारे पास ये ब्लैक एंड वाइट है। जैसे आपका रोल नंबर मैंने बताया एक दो तीन और उसके बाद में एक जीरो और यहाँ पर नाइन और टू टू जीरो नाइन है, तो ये अनु अनुक्रमांक ये आपका अंकों में हो गया। उसके बाद में पूछा गया शब्दों में, शब्दों में क्या कहा जाता है, जैसे ये हिंदी में एक कामा लगाकर दो तीन जो भी हो आपको ऐसे तीन, उसके बाद में एक, फिर ये शून्य है तो आपको देखिए हिंदी में लिखना है तो आपको जीरो नहीं लिखना, शून्य लिखना है, ये ध्यान रखना। फिर नौ, फिर दो दो अच्छी राइटिंग में लिखना है, फिर यहाँ पर आखिरी में नौ है तो यहाँ पर नौ। उसके बाद में विषय हिंदी है, प्रश्न पत्र तो केवल प्रश्न पत्र है। उसके बाद में प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक जो यहाँ पर ये हैं, ये पेपर कोड ये आपको भरना है आठ सौ एक और डी ये संकेतांक होता है। उसके बाद में परीक्षा का दिन जैसे यहाँ पर कौन सा है, गुरुवार है, कुछ भी हो सकता है, तो मैंने बताया कि आपको डेट सारी चीज़ें आपको आनी बहुत ज़रूरी है। उसके बाद में परीक्षा तिथि एवं पाली, तो class 10th में जैसे यहाँ पर प्रथम पाली होती, 12th में द्वितीय पाली होती, बाद सेमी होती है। तो यहाँ पर क्या है, परीक्षा तिथि एवं पाली, तो जैसे परीक्षा का दिन है बारह, उसके बाद में जीरो दो दो हज़ार चौबीस, उसके बाद में यहाँ पर और यहाँ पर केंद्र का नाम, केंद्र का नाम कहाँ, जहाँ आप लोग पेपर दे रहे होंगे, अपने कॉलेज का नाम नहीं डालना है, अब केंद्र का नाम डालना है जहाँ जिस स्कूल में आप लोग पेपर दे रहे हैं। तो जैसे जी आई सी हरदोई है, गांधी इंटर कॉलेज बेनीगंज हरदोई, कोई भी हो आप लोग डाल सकते हैं। इस, इसी प्रकार से आपको ये छः यहाँ पर प्रविष्टियाँ आपको अच्छी तरीके से भरना है। अब कॉपी में कैसे लिखना है ये ध्यानपूर्वक अच्छे से देखना है, यही बहुत ज़रूरी होता है। यही जो मिस्टेक कर दिए तो आप लोग फेल भी कर दिए जाओगे। तो ध्यान से वीडियो को देखना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।
तो यहाँ पर देखिए वर्णात्मक प्रश्न लिखा होगा, खंडवा होगा, और यहाँ पर पहला है इक्कीसवां प्रश्न है, दिए यहाँ पर निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक ये पैराग्राफ पूछा जाएगा और इसी को पढ़ करके ये तीन क्वेश्चन है, इन्हीं के आंसर देना होगा। सबसे पहले प्रस्तुत अवतरण का संदर्भ लिखिए, फिर रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, राम लक्ष्मण के स्वभाव में क्या अंतर, ये आपको इसी में से पढ़ करके उत्तर देना। तो कैसे लिखना, अथवा करके दो पूछे जाते हैं, इनमें से आपको एक ही करना है। यहाँ पर लिखा है, पहले मैंने बताया कि प्रश्नों को अच्छी तरीके से पढ़ना है, उसमें क्या बता रहा है, ध्यानपूर्वक पढ़ना है तभी लिखना, कहीं पर भी काटा पीटी नहीं करना। मैंने बताया बोर्ड एग्जाम में काले और नीले ही पेन ले जाना है। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर आपको पटरी से लाइन खींचना है इधर, और आपको एक बार ही लाइन खींचना है, डबल नहीं खींचना, उधर नहीं खींचना है, केवल आपको बाईं ओर ही लाइन खींचना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर काले पेन से इस प्रकार से लाइन खींचना है। इतना हो गया। और आपको इधर ही लाइन खींचना है, इधर नहीं खींचना। बहुत सारे लोग इधर भी खींचते हैं, लेकिन आपको ये गलती नहीं करना है, वरना आपको अच्छे मार्क नहीं दिए जाएंगे। केवल आपको इधर ही लाइन खींचना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर खंड बा था, क्या था यहाँ पर, खंड बा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर खंड बा डाल डाल देना है। यहाँ पर सबसे पहले काले पेन से आपको क्या डालना है, खंड बा, और अच्छी अच्छी राइटिंग में लिखना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये खंड बा हो गया। उसके बाद में सबसे पहले मैंने बताया प्रश्न को पढ़ना है, उसके बाद में अभी बताऊंगा इसको पहचानने की ट्रिक। तो एक करना है, जो भी आपको मालूम है, ये मालूम है तो ये करो, ये मालूम है तो ये करो, अथवा का मतलब होता है एक, चाहे ऊपर वाले का आंसर दो या नीचे वाले का। तो मैं आप लोगों को ये बताऊंगा। तो सबसे पहले इसको पढ़ लेते हैं। मित्रता के लिए यह आवश्यक नहीं है कि दो मित्र दो मित्र एक ही प्रकार के कार्य करते हों, एक ही रुचि के हों। इस पर, इस प्रकार प्रकृति और आचरण की समानता भी आवश्यक या वांछनीय नहीं है। दो भिन्न प्रकृति के मनुष्य में बराबर प्रीति और मित्रता रही है। राम धीर और शांत प्रकृति के थे और जो लक्ष्मण थे ये उग्र और उद्धत स्वभाव के थे। दोनों भाइयों में अत्यंत प्रगाढ़ स्नेह था। उदार तथा उच्चाशय कर्ण और लोभी दुर्योधन के स्वभाव में कुछ विशेष समानता न थी, पर उन दोनों की मित्रता खूब निभी। इसी प्रकार से तो पहला है प्रश्न यहाँ पर प्रस्तुत अवतरण का संदर्भ लिखिए। तो संदर्भ कैसे लिखना है, सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न नंबर इक्कीसवां है, तो क्या करना है, इसके नीचे सेम इसी के नीचे आपको डालना है, क्या डालना, कोई भी प्रश्न नहीं उतारना, जैसे मैं आप लोगों को बताऊंगा ऐसे ही आपको लिखना है। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखना है प्रश्नोत्तर, और उसके बाद में क्या लिखना है यहाँ पर संख्या, क्या लिखना है यहाँ पर प्रश्नोत्तर, उसके बाद में संख्या कितना था, इक्कीस था, तो यहाँ पर इक्कीस कर देना है। और उसके बाद में कितना, इक्कीस का कितना था, यहाँ पर कावाला कर रहे हैं तो यहाँ पर कावाला ऐसे कर देना है। ध्यान रखना जैसे लिखा वैसे करना है आपको, कोई भी प्रश्न नहीं उतारना है। प्रश्न उतारोगे तो केवल आपका टाइम ही बर्बाद होगा। अभी और सारी चीज़ें आप लोगों को बताऊंगा, जीवन परिचय सारी चीज़ें बताऊंगा, तो ध्यान से वीडियो को देखना। कावाला कर रहे हैं तो कावाला ऐसे कर देना है। उसके बाद में पहला है प्रस्तुत अवतरण का संदर्भ लिखिए। देखिए संदर्भ लिखने से पहले आपको संकेत डालना है, इससे क्या होगा, examiner को समझ में आएगा कि बच्चे ने किस पैराग्राफ से लिखा है। संकेत का मतलब होता है, देखिए इसी में केवल करना है, जब व्याख्या करोगे तभी।
तो पहले के दो शब्द आखिरी के दो शब्द लिखे जाते हैं संकेत में। तो क्या लिखना है नीले पेन से, और मैंने बताया जल वाले पेन नहीं यूज करना है आपको, बोर्ड एग्जाम में काले और नीले पेन यूज करना है। तो मित्रता, मित्रता, उसके बाद में के करके डॉट डॉट करके, और यहाँ पर आखिरी में क्या लिखना है, खूब निभी, खूब निभी, पूर्ण विराम कर देना है। इतना समझ में आया। उसके बाद में पहला है रोमन अंकों में लिखा था, तो यहाँ आपको क्या करना है, रोमन अंकों में लिखना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको डालना है संदर्भ। क्या डालना है यहाँ पर, संदर्भ। अब एक चीज़ और आपको देखिए, संदर्भ जब आप लोग लिख पाओगे जब आपको पाठ का नाम मालूम होगा और लेखक का नाम मालूम होगा। तो देखिए पाठ का नाम है मित्रता नामक पाठ से लिखा है, मित्रता का जिक्र किया गया है। इसके लेखक कौन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो कैसे लिखना है, ध्यान से वीडियो को देखना। तो प्रस्तुत गद्यांश कैसे लिखना है, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक, पाठ्य पुस्तक। उसके बाद में आगे कैसे लिखना है, हिंदी के, हिंदी के। अब आपको क्या करना है, पाठ का नाम डालना है। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के, काले पेन से आपको यहाँ पर नाम डालना है। क्या डालना है यहाँ पर, मित्रता, मित्रता। उसके बाद में आगे इसी में लिखना है नामक, नीले पेन से नामक पाठ से संकलित है या फिर लिया गया, कुछ भी आप लोग लिख सकते हैं, लिया गया, उद्धृत है, संकलित है। उसके बाद में इसी में लिखना है इसके लेखक। अब फिर से काले पेन से आपको लिखना आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। उसके बाद में यहाँ पर जी हैं। इसी प्रकार से आपको संदर्भ लिखना है। देखिए अच्छी अच्छी राइटिंग में लिखना है, जितनी अच्छी राइटिंग होगी उतने ही अच्छे आप लोगों के मार्क आएंगे, ये ध्यान रखना। तो प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के मित्रता नामक पाठ से संकलित है, इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। इसी प्रकार से आपको लिखना, ये हो गया। उसके बाद में दूसरा पूछा गया है रेखांकित अंश की व्याख्या। अब रेखांकित कौन है, ये जो दो लाइन में यहाँ पर रेखा खींची हुई है काले पेन से, इसी की केवल व्याख्या करना, पूरे पैराग्राफ की नहीं व्याख्या करना, ये ध्यान रखना। कोई भी प्रश्न नहीं उतारना है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया ऐसे ही लिखना है। तो दूसरा था, तो यहाँ पर आपको क्या करना, दूसरा यहाँ पर रोमन अंकों में डालना है और प्रश्नोत्तर संख्या जरूरी डालना है। रोमन अंकों में जैसे भी लिखा हो वैसे लिखने की कोशिश करना है, तभी आप लोगों को नंबर मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको डालना है रेखांकित, रेखांकित अंश की यहाँ पर व्याख्या, इस प्रकार से कर देना है। उसके बाद में आगे इसी में व्याख्या आपको लिख देना है, लेखक कहता है कि आगे जैसे भी हो आपको बना बना कर इसी में से लिख देना, बहुत सरल होता है। जैसे यहाँ पर लेखक कहता है कि आगे जो भी हो ये दो ही लाइन को आपको व्याख्या करना, मैं बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो इसकी ये व्याख्या कर देना अपने शब्दों में, कुछ इसमें मिला जुला के अपने शब्दों के लिख देना है, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। तो ये भी हो गया। उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन था, तो तीसरा ऐसे यहाँ पर ऐसे रोमन अंकों में कर देना है। उसके बाद में क्या है, राम और लक्ष्मण में स्वभाव में क्या अंतर है, तो इसी में प्रश्न मिल जाता है प्रश्न का उत्तर। तो राम कैसे थे, धीर और शांत प्रकृति के थे, और जो लक्ष्मण थे उग्र और उद्धत स्वभाव के थे। तो क्या लिखना है यहाँ पर, राम, राम धीर और, धीर और क्या थे, शांत प्रकृति के, और लक्ष्मण, लक्ष्मण कैसे थे, उग्र थे, और यहाँ पर उग्र और यहाँ पर और उद्धत। स्वभाव, उद्धत स्वभाव के थे। बस हो गया ये प्रश्न। तो इसी प्रकार से लिखना बहुत आसान होता है, board exam में कॉपी लिखना सेम इसी प्रकार से लिखना है। और जैसे ये समाप्त हो गया, प्रश्न नंबर इक्कीसवां समाप्त हो गया, तो क्या करना है आपको, पटरी से लाइन खींचना है, यहाँ पर इस प्रकार से लाइन खींचना है। और एक प्रश्न दूसरे प्रश्न के कम से कम दो या तीन लाइन छोड़ देना, तभी उत्तर लिखना, क्योंकि इससे क्या होगा, examiner को भी समझ में आएगा कि कौन सा प्रश्न आपने लिखा है। ऐसे कर देना बहुत आसान होता है। जैसे ये समाप्त हो गया प्रश्न तो इसको लाइन खींचना है। अगला है बाईसवां है, तो यहाँ पर आपको क्या कर देना है, इसी प्रकार से प्रश्नोत्तर संख्या जो भी हो इसी प्रकार से डालकर, ऐसे बाईसवां है, बाईसवां का का कर रहे हैं तो का, खा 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 कर रहे हैं तो खा, ऐसे डालकर लिख देना। बड़ी आसानी से इस प्रकार से आपको देखिए लिखना बहुत बहुत ही सरल होता है, बहुत ही सिंपल सा होता है। केवल आपको अच्छी तरीके से आना है, पहले प्रश्न को अच्छी तरीके से पढ़ना है, उसके बाद में ही आंसर देना है। जैसे प्रश्न नंबर बाईसवां था, तो यहाँ पर मैंने जैसे बताया, यहाँ पर ये क्या पूछा जाता है, यहाँ पर ये पद्यांश वाला पूछा जाता है। ये इस प्रकार से दो अथवा करके पूछे जाते हैं, इनमें से आपको एक भी करना होता है। तो इसमें भी रेखांकित अंश की केवल व्याख्या करना होता है, चार ही लाइन की, छः लाइन, आठ लाइन होती हैं, इनसे कोई मतलब नहीं होता है। तो यहाँ पर देखिए संकेत धर अर्ध, यहाँ पर धर धरत और यहाँ पर डॉट डॉट करके ऐसे कर देना, संदर्भ हेडिंग डालकर प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के भक्ति नामक शीर्षक से लिया गया है। इसके कवि बिहारी लाल जी हैं। रेखांकित अंश की व्याख्या यहाँ पर इसी प्रकार से कर देना है, फिर से लाइन समाप्त हो जाए पट्टी से लाइन खींचना है। तो इसी प्रकार से board exam में कॉपी लिखना है। फिर से यहाँ पर प्रश्न नंबर तेईसवां कर रहे हैं, का कर रहे हैं तो खा, का कर रहे हैं तो का वाले का आंसर डालना है, खा कर रहे हैं तो खा। तो इसी प्रकार से करना। संदर्भ, अनुवाद, यहाँ पर जीवन परिचय कैसे लिखना है, तो देखिए जैसे प्रश्न नंबर चौबीसवां का का है और यहाँ पर तीन पूछे जाते हैं, जो भी कर रहे हैं, एक कर रहे हैं तो आप जैसे दूसरा कर रहे हैं, पहला कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, यहाँ पर रोमन अंकों में ऐसे डालकर जीवन परिचय हेडिंग डालकर सेम इसी प्रकार से लिख देना, पूरे नंबर मिलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी कैसे लिखना है, इसी प्रकार से लिखना है। मैंने बताया एक प्रश्न समाप्त हो जाए तो कम से कम एक या दो लाइन का गैप बनाकर लिखना है, दूसरे प्रश्न करना है। पहले प्रश्न को अच्छी तरीके से पढ़ना है तभी आंसर देना है और कहीं पर भी आपको काटा पीटी नहीं करना, ना ही आपको गलत उत्तर लिखना है, तभी आप लोगों को अच्छे मार्क मिलेंगे। तो इसी प्रकार से board exam में कॉपी लिखना है, जो पूरा बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। इसी प्रकार से board exam में कॉपी लिखना है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, बाकी कमेंट में बताना कि ये वीडियो कैसा लगा। देखिए ये सत्तर में अड़सठ नंबर लाया था, तो आप लोग कमेंट करना, मैं आप लोगों को इस पर जल्दी वीडियो प्रोवाइड कर दूँगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।